नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। आज हम ये बात नहीं करेंगे कि arnab goswami पत्रकार है या नहीं है, या उसने पत्रकारिता के पुराने मापदंडों को तोड़ मरोड़ के एक नया मापदंड सेट किया है, या ravish kumar बेहतर है या कमजोर है, वो पत्रकार है और arnab goswami पत्रकार नहीं है। चलिए इन सब के बारे में जान लेते हैं, वास्तविकता क्या है। तो दोस्तों, arnab goswami के बारे में बात करने से पहले दो पत्रकारों के बारे में बात करें। एक जी न्यूज के सुधीर चौधरी हैं, दूसरे ravish kumar हैं। ravish kumar ने भी अर्नब का तथाकथित रूप से समर्थन किया। अब मैं तथाकथित क्यों कह रहा हूं इसको समझाऊंगा। और सुधीर चौधरी ने पुरजोर ढंग से इस गिरफ्तारी के विरोध में अपनी बातें रखी, डीएनए शो किया। अब समझाता हूं कि ravish kumar ने क्या कहा। ravish kumar ने एक लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा। पोस्ट में लिखा कि arnab goswami की गिरफ्तारी पहले नजर में दिखती है कि पुलिसिया की कार्रवाई जो है वो गलत कार्रवाई हो रही, जबरदस्ती फंसाया जा रहा है, मगर अर्नब के ही वजह से मैंने न्यूज चैनल देखना छोड़ दिया। अर्नब ने पत्रकारिता के स्टैंडर्ड को गिरा दिया है, जिस प्रकार से वो शोर शराबा करते हैं उसी के वजह से मैंने टीवी चैनल देखना भी बंद कर दिया। आगे ravish kumar बताते हैं कि आपको याद होगा कि गौरी लंकेश के न्यूज को कवर किया था या नहीं किया था अर्नब ने, कैसे, यानी वो श्योर भी नहीं है कि उस न्यूज को पत्रकार की हत्या पे, सॉरी गौरी लंकेश को मैं पत्रकार नहीं मानता हूं रवीश, जैसे आप इसको पत्रकार नहीं मानते ना अर्नब को, मैं भी नहीं मानता। एक ईसाई लड़की जब अपने एक खास सेलेक्टिव एजेंडे के तहत लगातार हिंदुओं को, ब्राह्मणों को और हिंदू समाज को जानबूझ के कास्ट सिस्टम में तोड़ने की कोशिश करे तो उसको पत्रकारिता नहीं कहते हैं, उसको सेलेक्टिव मिशनरी एजेंडा बोलते हैं। आप नहीं समझेंगे आ, क्योंकि आप समझना नहीं चाहते ना। खैर, आपने एक और बात कही कि वर्धनाज, वरदराजन, वो दवायर वाले जो हैं, उन्होंने भी निंदा की है। आरफा खानम शेरवानी का आप टाइमलाइन चेक करना भूल गए। खैर कोई बात नहीं, आरफा खानम शेरवानी के अपने, अपना एजेंडा होगा। दवायर ने जब पत्रकारिता की थी और पत्रकारिता में यह लिखा था कि ब्राह्मण्स, ब्राह्मण्स और सवर्णों को मेडिकल और इंजीनियरिंग में एक खास तरह का जो है वो छूट मिलता है, या एक तरह से उसको ये कह लीजिए कि कॉलेजियम सिस्टम के तहत, क्योंकि टॉप लेवल पे मेडिकल और इंजीनियरिंग फील्ड में ऐसे लोग बैठे हैं जो उनको हेल्प करते हैं। ये पत्रकारिता थी, ये पत्रकारिता थी। चलिए कोई बात नहीं, आपकी पत्रकारिता हम समझाते हैं। आप चार एपिसोड तक रोहिंग्या के लिए लाल माइक लेके चिल्ला रहे थे, नमस्कार मैं ravish kumar, तो क्या अब शरणार्थियों के लिए हिंदुस्तान में नए मापदंड तैयार किए जाएंगे, क्या शरणार्थियों का भी मजहब देखा जाएगा? वही आप एनटीसीए के विरोध में थे, यानी जब पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में हिंदुओं का रिलीजियस प्रोसिक्यूशन हो रहा है और उनको सीएए के तहत यहां पे नागरिकता दी जा रही थी, तो आप उसके खिलाफ हैं, मगर आपको रोहिंग्या यहां पे बसाना है। रोहिंग्या और बांग्लादेश क्यों बसाना है, ये बड़ा सवाल नहीं है लगता है। मैं पूछना चाहता हूं कि इस देश में पहले एक मुसलमान की बात सुना, सुना देता हूं, फिर आप समझें।
या तीस करोड़ साठ करोड़ की तादाद में बदलेगा और हिंदुस्तान में हर तरफ इस्लामी अजमत का झंडा लहराएगा।
तो आपने सुना इन जनाब का क्लियर कट एजेंडा है कि भाई एक बार हम 60 करोड़ हो जाएंगे फिर हम गजवाए हिंद कर लेंगे। तो ravish kumar, आप इनका मदद क्यों करना चाहते हैं? यह पत्रकारिता है? मैं क्यों मानूं? आप इस बात की गारंटी देंगे कि जो अवैध रोहिंग्या शरणार्थी यहां पे आए हैं, इनलीगल इमिग्रेंट्स, उनमें से कोई जैसे पेरिस में या फिर ऑस्ट्रिया में आतंकवादी हमले हुए, ये आतंकवादी हमले में संलिप्त नहीं पाएंगे। ये भारत में अखंडता, संप्रभुता और भारत के हिंदुत्व को बढ़ावा रखने में मदद करेंगे, इस बात की तुम गारंटी लोगे ravish kumar? और ये तुम्हारी पत्रकारिता है। तो अगर ये तुम्हारी पत्रकारिता है तो आदमी अगर चिल्ला के संतों के हत्या पे न्याय मांगता है तो क्या गलत करता है? अगर वो सुशांत सिंह राजपूत के लिए न्याय मांगता है, भले चिल्लाता है। तुम आराम आराम से जस्टिस लोया के मौत पे जब गृह मंत्री को गाली दे रहे थे तो वो पत्रकारिता थी। क्या मैं पूछ सकता हूं कि जस्टिस लोया के मौत में लगातार अमित शाह के तरफ तुम उंगली उठाने वाली रिपोर्ट्स में तुम्हारे पास क्या सबूत थे? और अगर वैसे ही सबूत अर्नब भी तो जनरेट कर रहा था, यानी अर्नब पत्रकार नहीं है क्योंकि वो चिल्लाता है और तुम आराम आराम से जहर घोलते हो तो पत्रकारिता है। यही पत्रकारिता करना चाहते हो ना ravish kumar तुम? तो ravish kumar ये कहना नहीं भूलते कि पुलिस तो पुलिस होती है, चाहे वो अर्नब का केस हो या डॉक्टर कफील का केस हो। तो डॉक्टर कफील के केस को उन्होंने अर्नब के केस से तुलना कर दिया कि चलो ठीक है, ये भी अन्याय हुआ था, ये भी अन्याय, अन्याय तो होता रहता है, मगर साथ में ये बताना भी नहीं भूले कि कैसे एनडीटीवी के दफ्तर पे छापे पड़ रहे थे। मतलब आप एक तरफ कहते हैं कि उसको न्याय मिलने के लिए अर्नब कानून से ऊपर नहीं है, लेकिन डॉक्टर प्रणब राय कानून से ऊपर हो जाएंगे। अपनी स्टैंडर्ड तो कम से कम, अपना लॉजिक तो बराबर रखो, कम से कम वो तो बराबर और सटीक रहना चाहिए ravish kumar. खैर कोई बात नहीं, तुम हो, मैं जानता हूं तुम हो वैसे ही, और मैं तुमसे उम्मीद नहीं कर रहा था, मैंने तुमसे समर्थन की उम्मीद भी नहीं रखी थी और मैं तो तुमसे समर्थन चाहता भी नहीं, और ना arnab goswami जैसा शख्स तुम्हारे समर्थन का मोहताज है, क्योंकि हम अर्नब के साथ खड़े हैं, तुम्हारे समर्थन की जरूरत नहीं है। जिस बंदे ने गौरी लंकेश अवार्ड लिया हो खुशी खुशी, वो भी तिस्ता सीतलवाड़ के साथ, तिस्ता सीतलवाड़ वो शख्स है जिसपे ये गंभीर आरोप है कि उसने 2002 के दंगे पीड़ितों का चंदा खा लिया।
समझ रहे हैं? वो दारू में, वाइन में, विस्की में उड़ा गई पैसे, उसके हाथ से निष्पक्ष पत्रकार मैग्सेसे अवार्डधारी, नमस्कार मैं मैग्सेसे अवार्डधारी ravish kumar, गौरी लंकेश अवार्ड ले रहा था। गौरी लंकेश फेमस रही है ब्राह्मणों को गाली देने के लिए। क्या मैं पूछना चाहता हूं ravish kumar से, ब्राह्मणों को गाली देना समाज में एक फैशन है? क्या आपकी बाबा साहब अंबेडकर के संविधान के प्रति यही आस्था रही है कि आप जानबूझ करके एक कास्ट बेसिस पे पॉलिटिक्स करें, पत्रकारिता करें और उस पत्रकारिता में जानबूझ के सवर्णों को टारगेट करें ताकि हिंदू हमेशा डिवाइड रहे? और इस देश में पॉलिटिकल एजेंडा तभी आपका सेट होगा क्योंकि जब तक हिंदू डिवाइड नहीं होगा हम अपना पॉलिटिकल एजेंडा चलाएंगे कैसे? अंग्रेजों के डिवाइड एंड रूल के खिलाफ बोलने वाले लोग, क्योंकि वो हिंदू मुस्लिम पे डिवाइड करते थे, ये जो काले अंग्रेज के पत्रकार पैदाइशी औलाद हैं, इन्होंने कहा कि भाई कोई बात नहीं, हम मिशनरी हैं, हमको भी अपना काम करना है, मेरा नाम गौरी लंकेश है, नाम से आपको लगेगा कि मैं हिंदू हूं मगर हूं ईसाई, मैं एक काम करती हूं ब्राह्मणों को गाली दूंगी। और ब्राह्मणों को किस बेसिस पे गाली दिया जाता है ravish kumar ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, पर उसके आज तक कोई पुख्ता सबूत नहीं है। एक टर्म अगर मैं आज नया यूज करूं कि एक्सेप्ट हिंदू फोबिक, यहां इस देश में ब्राह्मण फोबिया भी वामपंथ के द्वारा फैलाया गया है। क्या कभी गौरी लंकेश ने किसी बिशप या मौलाना की ऐसे ही आलोचना की? एक आर्टिकल मुझे दिखा दीजिए। क्या दिल्ली के जामा मस्जिद के मौलाना की आलोचना कभी की? इतने सारे केसेस लदे हुए हैं, कभी गौरी लंकेश ने आलोचना की हो? चाइल्ड ट्रैफिकिंग और चाइल्ड ह्यूमन सेक्स वगैरह के न जाने कितने ईसाइयों पे केस लगे हैं, बिशप पे केस लगे हैं। क्या कभी गौरी लंकेश ने इन ईसाइयों में जो हो रहा है फर्जीवाड़ा कन्वर्शन के नाम पे, क्या कभी उसकी आलोचना की? नहीं की। और आप ये कहेंगे कि वो पत्रकार थी। मैं कह सकता हूं कि चलो वामपंथी विचारधारा की एक वो योद्धा होगी, और मैं किसी के भी मौत को गलत मानता हूं, खास करके खून को, मर्डर को, मगर आपको यह बताना मैं चाहूंगा कि उसी केरल में, कर्नाटक में, बंगाल में, आपने बंगाल पे एक शो किया कि बीजेपी के पिछले दो ढाई सालों में 20 से ज्यादा कार्यकर्ताओं की हत्या हो गई है। आपने कभी कोशिश की? आप सत्ता से कहने हैं, सवाल पूछते हैं, तो सत्ता में खाली बीजेपी है, बंगाल में सत्ता में बीजेपी है, महाराष्ट्र में सत्ता में बीजेपी है, राजस्थान में सत्ता में बीजेपी है। ये आप देखें, छत्तीसगढ़ में एक पुलिस वाला मासूम बच्चे को दाग दाग के जला दिया, आदिवासी बच्चा था, दलित बच्चा था। कभी आपने छत्तीसगढ़ खिलाफ के सरकार के खिलाफ एक पोस्ट लिखा? तो राजनीतिक महत्वाकांक्षा आपकी इसलिए ज्यादा है क्योंकि आपका भाई कांग्रेस से एमएलए है। ये हम तो, ये तो पूरी दुनिया, पूरा इंडिया जानता है ना ravish kumar जी। आप खाली कह देंगे कि अर्नब पत्रकार नहीं है और हम ही, हम जो है दुनिया के सबसे बेस्ट पत्रकार। नमस्कार, मैं मैग्सेसे अवार्डधारी।
जातियों में हिंदुओं को तोड़ देते हैं। एक बार ये साले हिंदू जाति में कास्ट में डिवाइड हो गए तो आपस में जातीय संघर्ष जैसे हमने नाइन्टीज के दशक में कराया था वो और कराएंगे। तो एक बार ये हिंदू ही कास्ट में डिवाइड हो जाएंगे तो ब्राह्मण कहां से हिंदुत्व को संभाल पाएंगे, और भाजपा वाले भी जब सत्ता में नहीं रहेंगे तो उसके बाद जम के हम अपना काम करेंगे। जैसे इस देश में आज तक किसी ने सवाल नहीं पूछा है कि मौलाना अबुल कलाम आजाद, जिनकी वालिदा और वालिद साहब जो है मक्का मदीना से थे, वो लोग हिंदुस्तान के पहले शिक्षा मंत्री बन जाते हैं और उन्होंने मदरसे से पढ़ाई की, कोई ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम भी नहीं लिया था, तो वो भारत का शिक्षा मंत्री बना। और देश में कितने लोगों ने यह सवाल पूछा कि why he is education minister in India, why? किसी ने सवाल नहीं किया क्यों? एक आजाद भारत में जब पाकिस्तान और बांग्लादेश देने के बावजूद एक मुसलमान को यहां पे, जिसकी वालिद और वालिदा, मतलब वालिद साहब और वालिदा जो है वो मक्का मदीना से, वो हिंदी हिंदुस्तानी नहीं था, वो हिंदुस्तानी नहीं था ना मौलाना अबुल कलाम साहब आजाद। उसी तरह से ये आपका लगातार प्रोपेगेंडा हिंदुओं में इंजेक्ट किया गया है कास्ट के नाम पे, एजुकेशन के नाम पे। आपने 42-43 एपिसोड कर दिए ravish kumar जी, 42-43 एपिसोड महाराज कम नहीं होता। और आपने ब्रिटिश एजुकेशन इंडियन सिस्टम में जो ये वामपंथ का नैरेटिव है उसके खिलाफ एक बार भी नहीं बोला कि अरे भाई इतना ब्लंडर कोई कैसे पढ़ा सकता है, जिस देश के लोगों की प्रभु श्री राम में आस्था है। एक वामपंथी पत्रकार ये लिखती है कि भाई प्रभु श्री राम राक्षस कुल के थे और भारत में आक्रमण करने के इरादे से आए थे। आपने बताया दुनिया को, यह आपकी पत्रकारिता है ravish kumar, शर्मनाक है, शर्मनाक है। इसीलिए मैंने आज दोस्तों आपसे कहा, मैं arnab goswami के बारे में बात नहीं करूंगा कि उसने क्या पत्रकारिता की। अगर उसने सुशांत सिंह राजपूत के लिए चिल्ला चिल्ला के मेरी तरह से इंसाफ मांगा तो गलत किया सही किया पता नहीं है। पालघर संतों के मॉब लिंचिंग पे उसने सरकार पे सवाल उठाया तो मैं नहीं जानता कि गलत है या सही है। ravish kumar सब जानते हैं, उनको मैग्सेसे अवार्ड मिला हुआ है, मैग्सेसे अवार्ड आपको मुबारक हो ravish kumar जी। मगर इस तरह की पत्रकारिता, एक बात याद रखिएगा, प्रशांत कनौजिया ने जब ब्राह्मणों को गाली दिया था और वो जेल में गया था, आप कूद कूद के आए थे कि हाय हसन हाय हुसैन, छाती कूटते हुए हाय हसन हाय हुसैन, अरेस्ट कर लिया, डेमोक्रेसी is under threat. आप वही है ना, आप वही है ना। अरे यार ravish kumar, छेनू से कहना कि शाम आया था। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।